कि अच्छ लीने इस वेस्ट नियु अप्डीट आचुका है के 20 प्रो के लिए और मैं रहे इंस्टॉल कर लिया है मेरे के 20 प्रो तो चलिए का जिल्दी से देख लिए देख लिए कि इस न्यु अपडीट के साथ में कौन-कौन से फीचर्स कौन-कौन से चेंज़स देखने क को मिल जाते हैं और यह रॉम यूसेबल है या नहीं अगर बात कर लें इस रॉम की डीटेल्स के बारे में तो हम लोग देख सकते ही जो रॉम में यह एंड्रॉइड 10 वेस्ट है और साथ ही साथ अगर हम लोग बात कर लें लीनेज वेस्ट के वर्जिन का तो यहां पर हम ल यहां पर गूगल प्ले सिस्टम अप्डीट जो है वो 10 है और यहां पर जो कर्णल यूस किया गया है वो है पर्फ कर्णल तो कैस यह है लीनेज रॉम का एकदम से लीटेस्ट अपडीट अगर हम लोग बात कर लें इस रॉम के एक ओवर व्यू के बारे में तो यहां पर हम एक वैनिला रॉम है तो अगर आप माइक्रो ओपन जी अप्स को यहां पर फ्लैश करेंगी तो आपको पिक्सल लॉंचर का भी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा परसुनली मैं पिक्सल लॉंचर को ज्यादा प्रिफर करता हूँ क्योंकि पिक्सल लॉंचर ज्यादा स्मू अधर देख सकते हैं जैसे यहां पर अम्यन डिस्प्लेई काफीन मोड हेदश अप के टाइल्स एओडी के टाइल सिंक्रोनाइजेशन के लिए भी यहां पर टाइल्स हैं और साती साथ यहां पर सिस्टेम प्रोफाइल्स का भी टाइल्स देखने को मिल जाता है इन फेक्त जल्दी से हम लोग बात कर लें नेट्वोक्स और इंटरेट के बारे में तो नेट्वोक्स और इंटरेट पे वाई-फई एकडम प्रॉपर्ली वरकिंग है, इन फैक्ट यहाँ पे मोबाईल डेटा और वोज वाई-फई कॉलिकर भी कोई प्राब्लम नहीं है, जो प्रॉब्लम मैंने थोड़ा से फेस किया वो है रिगार्डिंग था वोल्टी वीडियो गाल वोल्टी वीडियो गाल उतना कंसिस्टेंट मेरे को नहीं मिला कुछ कुछ टाइम में वो कनेक्ट नहीं होता है इस रॉम में फिर मैं अब सभी को एक नॉर्मल कॉल करके दिख उसके बाद अगर बैटरी में आ जाए तो यहां पर बैटरी आवरेज है एक दिम से बेस तो नहीं बोलूँगा लेकिन हाँ यहां पर आपको मीडिय म्यूजिच में लगबग 6 गंटे का बैटरी लाइफ आरम से मिल जाएगा यहां पर आपको थर्मल प्रोफाइलिंग के बींद और गुद शैसे और फीर वाल्हिन के नाम से आपसे आपसे अपसे जानते हां वो मेनू आपको यही देखने को हम इल जाएगा, इसके बाद अगर sound को related भी बात कर लें तो यहां पर sound बिल्कुल अच्छे से काम करता है कोई problem नहीं है and advance में अगर हम लोग आ जाए तो नीचे हम लोग direct sound enhancer का भी option देख सकते हैं तो यहां पर sound बिल्कुल properly working है इसके बाद अगर यहां पर हम लोग बात कर लें security को लेकर तो security में हम देख सकते हैं यहां पर pattern के साथ सथ fingerprint भी यहां पर available है लेकिन कोई भी face unlock हमें देखने को नहीं मिलता यहां पर इस update के साथ में ही बूलना चाहता हूँ कि fingerprint drastically improve किया है यहां पर accuracy rate and जो इसका speed है वो दोनों ही काफी सते improve कर चुके है आप आराम से fingerprint के उपर rely कर सकते है यह one of the best fingerprint लीने चो इसके इतने सारे जो updates मैंने डिसीव किये सबसे अच्छा fingerprint मुझे इस update में लग रहा है इसके बाद अगर वो जल्दी से बात कर लें Systems में तो systems में लेग सकते हैं यहा पर option हैup buttons button में आप झाकर buttons को configure कर सकते हैं इसके बाद अगर मुब बात कर लें front camera so old effects तो उसमें आप फ्रंट गामरा जिया pop-up camera यह उसके sound effects को configure कर सकते है इन फैक्ट इसके साथ साथ में आप सिस्टम प्रोफाइल, स्टीटेस बार कन्फिगरेशन और यहां पर जेस्टर सपोर्ट भी दिखने को मिल जाते हैं यहां पर जेस्टर के लिए मेन्यू है, जिसमें आप स्वाइब टो स्क्रीन शॉर्ट और सिस्टम राविगेशन को यहां पर कन्फिगर कर सकते हैं इनफेक्ट यहीं कातम नहीं होता है, शिस्टम में एक जो कुरूशल फीचर जो के है, शिस्टम अपडेटर वो मेन्यू भी यहां पर प्रेजन्ट है यह actually क्यों helpful होता है क्योंकि system update रहने पर इस ROM का गर फिर फर्थर update आप receive करते हैं तो उसे directly यहीं से update कर पाएंगे नहीं आपको फिर से ROM का zip file है उसे download करके custom recovery जिस से और flash नहीं करना पड़ेगा तो इसके बाद जल्दी से फिर से आजाए home screen में और बात कर ले camera को लेकर तो camera हम यहाँ पर देख सकते जो camera है वो एकदब अच्छे से ही काम करता है लेकिन जो application है वो है snap cam जो कि काफी basic होता है तो अगर आप ANX cam या फिर G cam जाता यूज़ करते हैं तो मैं आप सभी को recommend करूँगा कि आप अलग से उसे download करके flash कर ले क्योंकि आपको inbuilt वो नहीं मिलेंगे यहाँ पे तो गैस इस update के साथ एक bug जो हमें पिछले build में देखने को मिलता था वो भी हो चुका है fix जो कि है regarding the burn in protection आप यहाँ पर पता ही होगा कि इस ROM में जो AOD है वो काफी अच्छी तरीके से ही काम करता है आप अगर यहाँ पर डिस्प्ले में आजाए डिस्प्ले में आने के बाद अगर आप lock screen यहाँ पर settings में आजाए lock screen display and then यहाँ पर अगर आप always on को on कर ले तो आप यहाँ पर देख सकते है जो AOD है वो एकदम अच्छे से ही काम करता है यहाँ में एक problem जो था वो था कि burn in protection के लिए AOD जो है थोरा-थोरा move करता था ताकि एक ही जगह में कोई burn in ना हो तो उसके लिए क्या होता था यह fingerprint का जो icon है वो भी move करता था और fingerprint से जो है काम नहीं करता था तो वो जो problem था वो इस update में कर दिया गया है fix अब इसके बाद अगर जल्दी से हम लोग बात कर ले DRM info के बारे में तो चलिए कैसे DRM info भी हम लोग देख लेते है ताकि हमें पता चल जाए कि online streaming services का यहाँ पर हमें कैसा देखने को मिलेगा तो यहाँ पर मैं पहले बता दूना चाहतो Netflix जो है वो directly आपको Play Store में देखने को नहीं मिलेगा वो application यहाँ पर नहीं है तो आपको पाहट से ही AP के download करना पड़ेगा लेकिन अगर हम लोग wide wide CDM का security level चेक करने हैं पर तो security level में हमें L1 देखने को मिलता है इसका मतलब आप किसी भी online streaming services को आराम से full HD में consume कर पाएंगे वो इस regarding भी कोई problem नहीं है SRAM में अब lastly and most crucial point वो है performance तो performance के बारे में अगर हम लोग बात कर ले तो SRAM का performance मुझे decently good लगा एकदम top notch तो मैं नहीं बोलूँगा लेकिन एकदम खराब भी नहीं है decently good है तो मैंने अब पगजी extensively खेला है और मुझे intense 2-3 gaming के बाद 2-3 session के बाद actually मुझे थोड़े थोड़े frame drop देखने को मिल रहे थे इस ROM में तो यह मुझे एक छोटा सा problem लगा and gaming में कुछ दिर बाद जब phone तो रहा घरम हो जाता है उस time battery consumption जो है वो भी थोड़ा सा बढ़ जाता है इनफेक्ट यहां पर मैंने charging भी किया है इस ROM में तो charging speed भी छोट था वो थोड़ा सा कम था MIUI से लगबग आपको देड़ से दुघंटे लग जाएंगे इस ROM को charge करने में एक दब ideal condition में कभी कभी उससे ज़्यादा time भी ले लेता है जब phone का temperature थोड़ा सा high रहता है तो यह एक मुझे छोटा सा issue इस ROM के साथ लगा और मैंने geekman score को भी यहाँ पर test out किया आप सभी के लिए हूँ कि आप सभी मुझे काफ़ी request करते है कमेंट में लेकिन फिर भी मैं as usual कहता हूँ कि इसे final verdict के साथ से मत लीजे फिर भी मैं बताना चाहते हूँ यहाँ पर single core में है 609 multi core में है 211 दोनों ही काफी average score है एकदम top notch तो नहीं है और performance में मुझे decently good मिला है तो मैं आप कहूंगा कि एकदम extreme gamers जो है वो प्लेस इस राम को consider मत कीजिए अगर आप light user है तो जरूर से इस राम को try कर सकते काफी simple है कोई भी ज्यादा आपको customization center में आप देखने को नहीं मिलता एकदम ही simple ROM है basic से features है एकदम easy to use है त जो कि काफी एक अच्छी बात है यहाँ पर हम लोग देख सकते है sales next status जो है वो यहाँ पर enforcing देखने को मिलता है और साथ ही साथ यहाँ पर audio effects भी देखने को मिल जाता है जिसमें कि आप audio के जो effects है उन्हें configure कर पाएंगे और पूरी तरह से अपने हिसाब से audio का output कैसा होगा उससे set कर पाएंगे जो कि और एक अच्छी बात है तो overall यही था इस ROM के review काफी major update तो नहीं है लेकिन stability काफी बढ़ चुका है ROM का and यहाँ अगर मैं बात करना चूँँ तो biometric भी काफी ज़्यादा fast हो चुका है तो अगर आपको यह ROM install करना है अपने K20 Pro में तो चलिए guys जो lock button और volume up button को simultaneously press करना पड़ेगा and हमारे phone को जो है custom recovery mode में ले जाना पड़ेगा झाल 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 झाल झाल जाल झाल प्रेफरेंसे सेलेट करने के बाद किसे भी एक नेटवुक पर कनेटों के जो बेसिक वांडराड फॉर्मिलिटीस है वो हम लोग कर लेंगे पूरे एक बार वो कम्प्लीट हो जाने के पाद हमार जो रॉम है एकदम से रेडी हो जाएगा देन वीज़ेज के लिए तो अगर वीडियो आप सभी को अच्छा लगा है तो प्लीज दू लाइक शेयर और सब्सक्राइब तो मैं चैनल और भिलते आप सभी को नेक्स्ट वीडियो भी